Hello everyone, welcome to all of you. This is Anju Maurya और आज के इस वीडियो में हम आपको एक बेहतरीन टॉपिक समझाने जा रहे हैं जो कि आई डिसऑर्डर से रिलेटेड है। हमारी आईज में कॉमन eye defects क्या-क्या हो सकते हैं उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कशन करेंगे। तो देखिए, जैसे कि सबसे पहले आपके सामने लिखा है मायोपिया। मायोपिया को हम नियर साइटेडनेस या शॉर्ट साइटेडनेस के नाम से जानते हैं या निकट दृष्टि दोष कहते हैं। देखिए, मायोपिया निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है, जो फार ऑब्जेक्ट है, वो क्लियरली विजिबल नहीं होता। निकट दृष्टि दोष में निकट की चीज़ें दिखाई देती हैं, फार ऑब्जेक्ट जो है वो ठीक से दिखाई नहीं देता और इसको हम कॉन्केव लेंस से क्योर किया जा सकता है। ठीक है, इसको हम किससे क्योर कर सकते हैं? कॉन्केव लेंस से क्योर कर सकते हैं। दूसरा है Hypermetropia. Hypermetropia में क्या होता है, फार साइटेडनेस या लॉन्ग साइटेडनेस कहते हैं, दूर दृष्टि दोष। इसमें हमें दूर दृष्टि दोष, दूर की चीज़ें दिखाई देती हैं लेकिन निकट की चीज़ें हमें नहीं दिखाई देती। तो निकट की चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं तो इसको हम कॉन्वेक्स लेंस से क्योर किया जा सकता है। किससे क्योर किया जाता है? कॉन्वेक्स लेंस से। Presbiopia ओल्ड फार साइटेडनेस, जिसमें लेंस की ट्रांसपेरेंसी लॉस हो जाती है। जब ओल्ड एज के लोग होते हैं तो वहाँ पे जो लेंस ट्रांसपेरेंसी होती है वो धीरे-धीरे क्या होने लगती है, ओपैक होने लगता है और जिसकी वजह से ओल्ड फार साइटेडनेस कहते हैं Presbiopia को। और इसको करेक्ट, इसको भी कॉन्वेक्स लेंस से करेक्ट किया जा सकता है। तीन हो गया। अगला हम बताते हैं cataract, जिसको मोतियाबिंद कहते हैं। यहाँ पे Transparency of lens loss, ये किसी भी एज में हो सकता है और लेंस बिल्कुल ओपेक हो जाता है, can corrected by biconvex lens, इसको बाई कॉन्वेक्स लेंस से क्योर किया जा सकता है। Astigmatism जो है ये कॉर्निया का डिफेक्ट है और जो कि इसको सिलिंड्रिकल लेंस से क्योर किया जाता है। डिफेक्ट इन कॉर्निया। Glaucoma होता है actually, G L A U C O M, G L A U C O M A, glaucoma. इसमें क्या होता है, कैनाल ऑफ स्लेम ब्लॉक हो जाता है। कैनाल ऑफ स्लेम जानते हैं, जैसे मान लीजिए ये आई है, ये, ये कॉर्निया है, तो ये सबसे बाहरी लेयर स्क्लेरा है, स्क्लेरा ये कॉर्निया आगे वाला पोर्शन, ये कोरॉइड है, कोरॉइड से ये सिलियरी बॉडी और ये आइरिस, फिर ये सिलियरी बॉडी ये आइरिस, यहाँ पे ये सिलियरी बॉडी से लेंस लगा हुआ है, लिगामेंट, सस्पेंसरी लिगामेंट। अब ये वाला चैम्बर है, इसको हम एक्वस, ये लेंस और कॉर्निया के बीच में लेंस है और ये कॉर्निया के बीच में एक्वस ह्यूमर, एक्वस ह्यूमर में वाटरी सब्सटेंस होते हैं और ये लगातार प्रोड्यूस होते रहते हैं। और इसके बाद क्या होता है कि यहाँ पे एक कैनाल होती है जिसको हम कैनाल ऑफ स्लेम कहते हैं। ये सब्सटेंस जो है वो लगातार प्रोड्यूस होता रहता है और ये सिलरी प्रोसेस से प्रोड्यूस होता है और ये लगातार इसी कैनाल ऑफ स्लेम से ड्रेन होता रहता है ब्लड में। कभी अगर यही कैनाल ऑफ स्लेम ब्लॉक हो जाती है तो aqueous humour can not drain into blood, ये ब्लड में जा नहीं पाता और इंट्रा ऑक्यूलर प्रेशर बढ़ता रहता है।
आई के अंदर का जो प्रेशर है, भाई फ्लूइड बाहर नहीं निकल पा रहा है तो इंट्राऑक्यूलर प्रेशर क्या हो जाएगा, बढ़ने लग जाएगा, जिसकी वजह से एक आप कह सकते हो कि यहाँ पे पेन जैसे सिचुएशन होने लगती है, इसको Glaucoma कहा जाता है, ठीक है। आगे आते हैं Conjectivitis, इसको पिंक आई कहते हैं, बैक्टीरियल इन्फेक्शन या आई फ्लू कहा जाता है। ये बैक्टीरियल डिजीज स्ट्रेप्टोकॉकस से होता है। Trachoma, Trachoma को बैक्टीरियल डिजीज है क्लेमेडिया ट्रैकोमैटिस, जिसको ट्रिक एजेंट कहते हैं। ये वाटरी फ्लूइड सिक्रीट होने लग जाता है तो इसको Trachoma कहते हैं। Strabismus, defect in eyeball muscle, अगर आई बॉल की मसल, आई बॉल मसल 346, तीसरी, चौथी और छठवीं मसल आई बॉल को सप्लाई होती है। हमारी जो तीसरी, चौथी और छठवीं आप कह सकते हो क्रेनियल नर्व्स हैं, वो आई बॉल मसल को सप्लाई होती हैं। और Strabismus अगर आई बॉल मसल में कोई डिफेक्ट हो जाता है तो इसको हम Strabismus के नाम से जानते हैं। और एक होता है निक्टिलोपिया, कह लो आप निक्टिलोपिया। निक्टिलोपिया का मतलब हुआ night blindness, night blindness, night blindness, Xerophthalmia है ना, और क्या है Xeropthalmia, Xeropthalmia, ये भी eye defects. तो इस तरीके से निक्टिलोपिया, निक्टिलोपिया किसको कहते हैं, नाइट ब्लाइंडनेस। कलर ब्लाइंडनेस भी आई का ही डिफेक्ट है एक तरीके से, लेकिन वो जेनेटिकल डिफेक्ट है। अब ये सारी चीज़ें कलर ब्लाइंडनेस में क्या होता है, कौन सेल में डिफेक्ट होता है। तो इतने सारे डिसऑर्डर्स हम कोशिश करेंगे कि हम हर एक चैप्टर के डिसऑर्डर आपको पढ़ा दें। जैसे अगर हम किडनी के डिसऑर्डर या फिर हम रेस्पिरेटरी सिस्टम के डिसऑर्डर, हार्ट के डिसऑर्डर, डाइजेस्टिव सिस्टम के डिसऑर्डर, ये सारे डिसऑर्डर हम पढ़ाने की कोशिश करेंगे। तो आप एक बार आई के डिसऑर्डर अपने कॉपी में नोट कर लीजिएगा। आई के जो मेन डिसऑर्डर्स थे वो हमने आपको बता दिया। अगली वीडियो में हम सेंस ऑर्गन के बारे में बात करेंगे, हमारी बॉडी में कितने तरीके के सेंस ऑर्गन हैं, जैसे कि पेन रिसेप्टर, टच रिसेप्टर, ये सारी चीज़ें हम आपको डिस्कस करेंगे। तो आप इसे बेहतर तरीके से नोट कर लीजिए। और बार-बार हम आपसे कह रहे हैं कि आप हमारे किसी भी कोर्स से जुड़े हुए हैं तब भी ये जो शॉर्ट वीडियो अपलोड होते हैं ये प्लस जो चंद्रा क्लासेस यूट्यूब चैनल पे हम आपको संडे रिवीजन या प्रैक्टिस सेशंस कराते हैं या डिफरेंट स्टेट के पेपर सॉल्व कराते हैं वो, तो ये सारी चीज़ें आपको रेगुलर करनी है, ठीक है। तो ये सब छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं जो आपके लिए एग्ज़ाम क्रैक करने में बहुत हेल्पफुल हो। बाकी उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आप हमारे किसी भी कोर्स से जुड़ना चाहते हैं, TGT, PGT, LT, GIC, assistant professor, किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो, तो हमारे पास सारे कोर्सेज और टेस्ट सीरीज अवेलेबल हैं। आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके जुड़ सकते हैं। ओके, बाय बाय सभी को, ऑल द बेस्ट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय बाय।